दोस्तों nhpc की लिमिटेड की बात करें, स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छी तेजी की संभावना आज बनी हुई है, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है, लेकिन बीच बीच में प्रॉफिट बुकिंग भी हो रही है और इसके पीछे वजह कि पिछले दिनों स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ चुका है। अब आगे की क्या संभावना बन सकती है, क्या स्टॉक आने वाले समय में हंड्रेड को क्रॉस करके तेज़ी से आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा या फिर यहाँ से गिरावट की संभावना बनेगी। तो यहाँ पे जो बड़ी फंड हाउस की खरीदारी हो रही है या जो बिकवाली हो रही है वो क्या इशारा करिए उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा ब्रोकरेज हाउस के हिसाब से क्या इसके टारगेट निकल के आ रहे हैं वो भी समझने की कोशिश करेंगे और इस सेक्टर के लिए क्या संभावना है। वैसे तो अब आप देख सकते हो कि कल हमारे सामने बजट होगा, आज की शुरुआत हो चुकी है। अगर बजट में ग्रीन एनर्जी सेक्टर को कुछ बड़ा फ़ायदा दिया जाता है तो फिर यहाँ पे एक बड़ी तेज़ी की संभावना बन सकती है और यह एक इसके लिए काफ़ी बड़ा राहत भरा कदम हो सकता है सरकार की तरफ से। और यह कंपनी जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट और रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज के ऊपर काम करने वाली कंपनी, इसको फ़ायदा हो सकता है। तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग दो ढाई बजे के आसपास का टाइम है। B S E Sensex seventy one thousand six hundred thirty के स्तर पर, जहाँ पे फोर हंड्रेड नाइन्टी पॉइंट की तेजी है, यानी लगभग पाँच सौ पॉइंट की तेजी है। Point six nine percent अपर है बाजार, जबकि आज बाजार की शुरुआत निगेटिव हुई थी, उसके बाद में बाजार ने अच्छी तेजी बताई है, यानी बाजार थोड़ा सा ठीक दिख रहा है इस समय, खरीदारी अच्छी हो रही है। निफ्टी एनर्जी में भी तेजी है, thirty six thousand five hundred sixty three के स्तर पे वन हंड्रेड सिक्सटी फोर पॉइंट की तेजी, यानी point four five percent अपर है निफ्टी एनर्जी। अब nhpc लिमिटेड की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 88.45 पर, कल की क्लोजिंग 87.60 के आसपास थी। इंट्राडे में 90.30 का हाई भी बना और जो लो है वो 87.85 का। तो सबसे जो अच्छी बात है कि पूरे दिन में गिरावट बिल्कुल इसमें नहीं देखने को मिली और 90 को फिर से आज इसने टच किया। इस समय स्टॉक 89 के आसपास ट्रेड करा, जहाँ पे 1.60% की तेज़ी देखने को मिल रही है। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 23 जनवरी को स्टॉक 75.95 के आसपास था, जहाँ पे 5.7% की बड़ी गिरावट हुई। 24 जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग 80.40 के आसपास, जहाँ पे 5.9% की शानदार तेजी बनी। और 25 जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग 83.30 के आसपास, जहाँ पे 3.6% की फिर से शानदार तेजी बनी। और 29 जनवरी की अगर हम बात करें तो स्टॉक आ गया 86.95 के आसपास, जहाँ पे 4.4% की फिर से तेजी बनी। और कल 30 जनवरी को स्टॉक 87.60 के आसपास था, जहाँ पे 0.7% की तेजी बनी। तो लगातार आप देख ही सकते हो कि पिछले 3-4 ट्रेडिंग सेशन से इसमें अच्छी खासी तेजी बन रही है और 92 का इसने हाई भी बनाया। और अब आप देख सकते हो कि आज का जो इंट्राडे का लो 87 का हाई 90 का है, 52 वीक का लो इसका 37 का है, लेकिन हाई 92 का जो इसने अभी बनाया दो दिन पहले। तो कुल मिला के देखें तो अभी ऊपरी लेवल से आपको इस समय दो रुपये नीचे स्टॉक दिखाई देगा।
ऑल टाइम लो रेंज इसकी 14.80 की और हाई 92 की है। तो बिल्कुल इसने एक फ्रेश हाई बनाई है और अब ये स्टॉक बहुत जल्द थ्री डिजिट में जाके फिर आगे की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। वॉल्यूम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका एट करोड़ का वॉल्यूम था, थ्री करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले ट्वेंटी वन करोड़ का वॉल्यूम था, एट करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल सेवनटीन करोड़ का शानदार वॉल्यूम था, सिक्स करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ। और आज अब देखें तो बाजार शुरू है लगभग डेढ़ बजे के आसपास ही टेन करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है। काफ़ी अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। अब जैसे कि कंपनी ने ओ एफ एस लाया, सरकार ने अपनी थ्री पॉइंट फाइव परसेंट की स्टेक सेल की सिक्सटी सिक्स रुपीज़ की प्राइस से। और आप देखें तो जो तलवार लटक रही थी ओ एफ एस की वो भी निकल चुकी है। इसकी प्राइस सिक्सटी सिक्स से काफ़ी ऊपर स्टॉक बढ़ चुका है क्योंकि इस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा संभावना है। सबसे जो बड़ी बात है कि इस समय कंपनी विंड और सोलर एनर्जी के ऊपर प्रोजेक्ट कर रही है और इसको डबल फायदा हो सकता है। एक तरफ तो सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन जो मिशन लॉन्च किया है, आने वाले इसमें विंड और सोलर एनर्जी के माध्यम से ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जाएगी, उसको विश्व के दूसरे देशों में एक्सपोर्ट किया जाएगा, यानी ग्रीन हाइड्रोजन का हब बनने जा रहा है इंडिया। तो सीधा फायदा nhpc को होता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा अगर आप देखें तो सरकार ने सूर्योदय योजना लॉन्च की है सोलर रूफटॉप लगाने, तो कंपनी के पास सोलर के प्रोजेक्ट भी है तो उसका भी फायदा हो सकता है, यानी एक तरह से इसको डबल बेनिफिट मिल सकता है। और ऐसे में ये सरकारी कंपनी कमाल कर सकती है। फंडामेंटली भी बहुत मजबूत है। आप देखो इसका मार्केट कैप 89,582 करोड़ के आसपास है, ज़बरदस्त मार्केट कैप है, बहुत जल्दी है वन लाख करोड़ के उस लिस्ट में शामिल हो सकता है। करंट प्राइस की 89.20, लो अगर आप देखें तो 37.80 का और हाई 92 का, तो स्टॉक काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ चुका है। स्टॉक का P twenty two point nine zero जो काफ़ी अच्छी बात है। बुक वैल्यू इसकी thirty eight point nine zero की है और two point zero seven percent का शानदार डिविडेंड भी कंपनी देती है। और आप देख ही सकते हो कि कंपनी जब रिजल्ट देने जा रही है फरवरी में, उसके साथ में कंपनी डिविडेंड भी देगी। R O C eight point four nine percent है और R O E ten point eight percent है और इसकी फेस वैल्यू टेन है। तो देखो कि कंपनी बारह फरवरी को अपना रिजल्ट डिक्लेयर करेगी और उसके साथ में डिविडेंड भी देगी, तो आप समझ सकते हो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव संभावना बनी हुई है। यह स्टॉक अभी इस समय खरीदारी के लिए बिल्कुल सही लग रहा है क्योंकि बजट आ रहा है, बजट के बाद यहाँ पे ग्रीन एनर्जी सेक्टर में एक शानदार तेजी की संभावना फिर बनेगी। अब यहाँ पे देखिए मार्केट एक्सपर्ट रवि सिंह के हिसाब से आपको इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए और यहाँ पे उन्होंने 77 का स्टॉप लॉस लगाने के लिए सलाह दी है और 100 का टारगेट आ सकता है बहुत जल्द। तो कुल मिला के वैसे तो उन्होंने कहा है कि इसमें तीन महीने लग सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि इससे पहले टारगेट, क्योंकि ऑलरेडी नाइन्टी टू रुपये जा चुका है स्टॉक, तो तीन महीने से पहले ही स्टॉक वहाँ तक पहुँच सकता है। अब रिवेन्यू की बात करें, इसका रिवेन्यू काफ़ी तेज़ी से बढ़ा ही है। 2019 में जहाँ पे 8,982 करोड़ के आसपास था, वो 2023 में 10,607 करोड़ तक पहुँच गया है। तो काफ़ी अच्छा रिवेन्यू बढ़ा है पिछले तीन चार सालों में। प्रॉफिट भी ज़बरदस्त बढ़ा है। 2019 में जहाँ पे 2830 करोड़ के आसपास था, वो 2023 में बढ़ के 4239 करोड़ तक पहुँच गया। तो रिवेन्यू प्रॉफिट दोनों ही बढ़ रहा है, यानी बिजनेस बढ़ रहा है। अब कुछ बड़ी डील हुई है, उन डील की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे देखो कि सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर eighty eight point five zero की प्राइस से six lakh sixty seven thousand शेयरों की खरीदारी हुई। तो उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर एटी एट की प्राइस से five lakh twenty one thousand शेयरों की बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर उसी समय eighty eight point three zero की प्राइस से Eight lakh thirty two thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद नौ बजकर उन्नीस मिनट पर eighty eight point nine five की प्राइस से यहाँ पे फाइव लाख सेवन थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। तो उसी समय नौ बजकर उन्नीस मिनट पर एटी एट की प्राइस से five lakh ninety nine thousand शेयरों की फिर से बिकवाली हुई और उसी समय नौ बजकर उन्नीस मिनट पर eighty eight point four zero की प्राइस से five lakh thirty four thousand शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। उसके बाद नौ बजकर इक्यावन मिनट पर eighty eight point six five की प्राइस से seven lakh seventy four thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर दस बजकर पच्चीस मिनट पर eighty nine point two five की प्राइस से six lakh eighty nine thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। फिर ग्यारह बजकर उनपचास मिनट पर एटी नाइन की प्राइस से नाइन लाख फोर्टीन थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर बारह बजकर उन्नीस मिनट पर eighty nine point zero five की प्राइस से twelve lakh thirty one thousand शेयरों की बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई। और इस वजह से देखें तो जो थोड़ा सा दबाव में स्टॉक दिखाई दिया, क्योंकि लगातार इस लेवल पे बड़े फंड हाउस की प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। और फिर एक बजकर बयालीस मिनट पर eighty eight point nine five की प्राइस से seven lakh twenty nine thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। तो ये क्लियरली आप समझ सकते हो कि काफ़ी बड़ी बिकवाली हो रही है और इसी वजह से प्राइस थोड़ी सी दबाव में दिखाई दे रही है, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग हो रही है बड़ी फंड हाउस की तरफ से। लेकिन विजन काफ़ी बड़ा है और ये स्टॉक आने वाले इसमें फोर डिजिट में जा सकता है, नहीं आने वाले पाँच सालों में ये वन थाउजेंड का टारगेट दिखा सकता है। अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर की holding seventy point nine five percent के आसपास है। ये आपको अब ट्रिम होती हुई दिखाई देगी आने वाले जो हमारे सामने शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसमें, क्योंकि ओ एफ एस लाया गया। यहाँ पे एफ आई ने अपनी होल्डिंग कुछ ट्रिम किया और अपना प्रॉफिट बुक किया। सितंबर में seven point five nine percent की होल्डिंग थी, जो इस समय seven point three eight percent हो गई है। कुछ प्रॉफिट बुकिंग हुई है, लेकिन डी आई ने जम के खरीदारी की है। Twelve point nine three percent की होल्डिंग थी सितंबर में, तो दिसंबर में बढ़ के thirteen point four two percent हो चुकी है। तो डी आई की तरफ से इस स्टॉक के अंदर शानदार खरीदारी की गई है। डी आई इस स्टॉक के ऊपर भरोसा कर रहे हैं। गवर्नमेंट की बात करें, उनकी one point five three percent की होल्डिंग है जो लगातार बनी हुई है। जनरल पब्लिक की बात करें तो उनकी होल्डिंग सितंबर में सेवन परसेंट के आसपास थी, जो इस समय घट के six point seven three percent के आसपास आ गई है। तो काफ़ी कम होल्डिंग इस समय जनरल पब्लिक के पास है। जनरल पब्लिक से ज़्यादा शेयर एफ आई और डी आई के पास है और यही सबूत है कि यह स्टॉक आने वाले समय एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है, क्योंकि एफ आई हो या डी आई उनके पास बहुत बड़ी टीम होती है, वो अच्छे से रिसर्च करके ही किसी स्टॉक में दाव लगाते हैं और उनकी अगर राडार पे स्टॉक है तो वाकई में ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है ये इशारा कर रहा है कि ये स्टॉक आने वाले समय आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर निवेश आपको कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.